Hello <clears throat> and again welcome to my YouTube channel. I am doctor Mohammad Danish और आज मैं आप लोग के साथ जो एक वीडियो शेयर कर रहा हूँ, this video is about UP Public Service Commission द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती निकाली गई थी करीब एक साल पहले, ओके, उसका हम लोग जानते हैं कि एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है, जो कि रिवाइज कैलेंडर जारी हुआ UPPSC की तरफ से। तो इस एग्ज़ाम की डेट जो कि पहले अप्रैल में निर्धारित थी, वो अब 15 मार्च 2022 निर्धारित की गई है। ओके, तो अब सवाल ये उठता है कि इसका पेपर कैसा होगा, क्या पेपर का पैटर्न है, पेपर में क्या क्या आएगा और कितने नंबर का पेपर होगा, कितने ड्यूरेशन का पेपर होगा, ओके, और किन किन सब्जेक्ट्स के लिए ये वैकेंसी आई थी, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज थी। तो इससे जुड़े हुए काफ़ी सवाल जो है मैं आज की इस वीडियो के माध्यम से आप लोग के सामने रखूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आपके सामने ये जानकारी काफ़ी हद तक कारगर साबित होगी। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, इसका नोटिफिकेशन जो कि Uttar Pradesh Public Service Commission द्वारा निकाला गया है। एडवर्टीजमेंट नंबर दो स्लैश दो हज़ार बीस इक्कीस, ओके, डेटेड चौबीस ग्यारह दो हज़ार बीस, यानी कि चौबीस नवंबर दो हज़ार बीस को निकाला गया था। तो ये ऑलरेडी फॉर्म भरा जा चुका है, काफ़ी लोगों ने इस फॉर्म को फिलअप किया। ओके, तो अब हमें इसमें देखना है कि इसमें जो वैकेंसीज आई थी, मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा दिखा दूँ, तो आपको थोड़ा सा एक आइडिया लग जाएगा कि कितनी वैकेंसीज जो थी इसमें टोटल थी सब्जेक्ट वाइज। उसके बाद हम बात करेंगे कि इसका पेपर का पैटर्न क्या है, कितने नंबर का पेपर आएगा। तो जैसे कि आपके सामने लिख रखा है department of higher education UP, देखिए इसमें साफ साफ लिखा हुआ है the selection through direct recruitment for the post of assistant professor in government degree college of UP in the following subjects. Okay, तो ये जो नीचे सब्जेक्ट्स दे रखे हैं मैं आपको दिखाऊंगा अभी, तो उन सब्जेक्ट्स में ये वैकेंसीज आई थी। <clears throat> तो एक जनरल रिक्रूटमेंट है और इसकी नेचर ऑफ पोस्ट दे रखी है, गेजेटेड पोस्ट है, टेम्परेरी है but likely to be permanent, मतलब है तो ये जो ये वैकेंसी निकाली गई है ये टेम्परेरी की फॉर्म में निकाली गई है, लेकिन ये बाद में ये परमानेंट ही हो जाते हैं। ये मतलब ऐसा नहीं है कि ये जॉब एक साल में आपको निकाल दिया जाएगा। ये देखा जाता है कि एक साल दो साल का जो भी प्रोबेशन पीरियड रहेगा इसमें, उसके बाद आपका कंफर्मेशन हो जाता है। तो गेजेटेड पोस्ट है, इसका सैलरी बैंड भी देखिए दे रखा है पंद्रह हज़ार छः सौ उनतालीस एक सौ विद ग्रेड पे छः हज़ार लेवल टेन। तो ये सब मिला के बैठेगी करीब आपकी बेसिक आपकी सब मिला के बैठेगी सत्तावन हज़ार सात सौ, फिर उसमें और सारे भत्ते लगेंगे तो वो करीब सेवेंटी एट थाउजेंड के आसपास ये सैलरी रहेगी। ओके, तो अब मैं आपको पहले बता दूं कितने सब्जेक्ट्स, कौन कौन से सब्जेक्ट में ये वैकेंसी आई थी। तो टोटल करीब एक सौ अट्ठाईस वैकेंसी थी, जिसमें से आपका economics, history, Urdu, English, mathematics, home science, zoology, philosophy, geography, physics, psychology, chemistry, political science, botany, commerce, education, sociology, Sanskrit, Hindi, total 19 subjects हैं, जिसमें सब मिला के टोटल 128 वैकेंसी थी। अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग वैकेंसी है जो आपके सामने स्क्रीन पे ये शो हो रही हैं। General category, E W S, O B C, S C, S T, okay. Subject wise भी देखिए आपके सामने वैकेंसी है। मैं स्लोली स्क्रॉल कर रहा हूँ। इकोनॉमिक्स में अपने हिसाब से आपके सामने वैकेंसी है, देख सकते हैं। हिस्ट्री में छः, उर्दू में दो, इंग्लिश में दस, मैथमेटिक्स में सात, होम साइंस में एक, जोलॉजी में पाँच, फिलोसफी में एक, ज्योग्राफी में चार, फिजिक्स में दो, साइकोलॉजी में पाँच, केमिस्ट्री में चार, मतलब हर सब्जेक्ट में चार चार पाँच पाँच वैकेंसी है। पॉलिटिकल साइंस में आठ, बॉटनी में तेरह, कॉमर्स में सबसे ज़्यादा इक्कीस वैकेंसी आई थी, एजुकेशन में पाँच, सोशियोलॉजी में पंद्रह, संस्कृत में आठ और हिंदी में छः। तो टोटल इस तरीके से एक सौ अट्ठाईस वैकेंसी थी। इसमें सेवेंटी सिक्स जो है टोटल आपके ई डब्ल्यू एस, आठ आपके जो है वो सॉरी आपके जो है सेवेंटी सिक्स जो है वो जनरल, आठ ई डब्ल्यू एस, सात आपके वैकेंसी जो है ओ बी सी में है, बीस एस सी और सत्रह एस टी, ठीक है। तो इस तरीके से ये वैकेंसीज आई थी। अब बात ये होती है कि इसका जो है पेपर कैसा होगा, कितने नंबर का है। हालांकि इस डॉक्यूमेंट में ये चीज़ मेंशन नहीं की गई, लेकिन मैंने दूसरे सोर्सेज से इसके इन्फॉर्मेशन निकाली तो करीब 120 नंबर का इसका पेपर है, वन ट्वेंटी, जिसमें कि नब्बे क्वेश्चन जो हैं, नाइन्टी क्वेश्चंस वो आपके रहेंगे आपके सब्जेक्ट से, जो भी सब्जेक्ट में आपने भरा होगा असिस्टेंट प्रोफेसर का। उसके अलावा तीस क्वेश्चन रहेंगे वो आपके रहेंगे जीके के, जीके जीएस भी बोलते हैं जिसको। उसमें आपका आपके करंट अफेयर्स भी हो सकता है, उसमें history, geography, polity, economy, art and culture, उसमें मैथ्स का पोर्शन भी हो सकता है, रीजनिंग भी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो कि एक जीएस में आती है। तीस नंबर उसमें होंगे और नब्बे नंबर जो है, नाइन्टी क्वेश्चन, नब्बे नंबर नहीं कहूँगा मैं, नाइन्टी क्वेश्चन जो हैं वो आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक, तो टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे। दो घंटे का ये पेपर होगा, ठीक है। और कोई निगेटिव मार्किंग का इसमें प्रावधान नहीं है, जैसे कि मैंने अलग अलग सोर्सेज से इसमें देखा है, वैलिड सोर्सेज से, तो निगेटिव मार्किंग का कोई प्रावधान नहीं है। टोटल 120 क्वेश्चन है जो आपको करने हैं, ओके। तो पेपर वन पेपर टू की फॉर्म में होगा, लेकिन वो पेपर होगा एक ही दिन में, ऐसा नहीं है कि अलग अलग हो। एक दो घंटे का पेपर है, दो घंटे में आपको 120 क्वेश्चन अट करने हैं। There is no negative marking, okay. और इसकी डेट ऑटोमेट ऑलरेडी जो है आ चुकी है पंद्रह मार्च 2022, ठीक है। तो जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत सीरियस होकर इसका रिवीजन शुरू कर दें। और UPHSC का भी बच्चे वेट कर रहे हैं इंटरव्यू का, तो देखिए सब्जेक्ट का उसमें भी पढ़ना है, इसमें भी पढ़ना है। तो अगर आपने सेम सब्जेक्ट से भरा है तो अपने सब्जेक्ट को रिवाइज़ करते रहिए और इसकी भी तैयारी करते रहिए, तो आपका सब्जेक्ट भी रिवाइज़ होगा और आपके इंटरव्यू की तैयारी भी अच्छे से हो जाएगी, ओके। रही बात इसमें पढ़ने की, पेपर किस तरीके का होगा, तो इसका पेपर भी जो नेट का जो सेकंड पेपर है उसी तरीके से होगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पेपर होगा तो नेट के सेकंड पेपर का ही स्टैंडर्ड रहेगा। जैसे कि अभी हमने देखा UPHESC में जो पेपर आया ऑलमोस्ट वो भी नेट या नेट से ऊपर ही का था। तो ये भी कमीशन का पेपर है, क्योंकि इसमें ये राजकीय डिग्री कॉलेज जो गवर्नमेंट के डिग्री कॉलेज होते हैं, एडेड कॉलेज नहीं, जो गवर्नमेंट के डिग्री कॉलेज होते हैं, ये उसके लिए हायरिंग है। एडेड कॉलेज के लिए के लिए होता है वो आपके हायर एजुकेशन कमीशन जो कि यूपी का है, UPHESC के द्वारा होता है। ये जो है UPPCS द्वारा जो GDC जो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज है उनके लिए सिलेक्शन का है। तो जो जो डायरेक्टली पोषित होते हैं सरकार से, ओके, वो कॉलेजेस में ASSISTANT PROFESSOR की भर्ती के लिए है। तो गजेटेड पोस्ट हैं, टेम्प्रेरी हैं, बट ये परमानेंट होंगी। और पे बैंड भी इनका अच्छा दे रखा है, करीब अठहत्तर हज़ार अस्सी हज़ार के आसपास सैलरी इनकी बैठेगी। तो इसको आप फोकस करिए क्योंकि टाइम कम है। आज ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर हो गई, ट्वेंटी थ्री जैन हो चुकी है, फेब भी अट्ठाईस उनतीस अट्ठाईस दिन का होता है। तो और पंद्रह मार्च तो ज़्यादा नहीं, हमारे पास डेढ़ महीने का टाइम है। डेढ़ महीने के आसपास आप जितना कर सकते हैं उतना आप रिवाइज़ करिए। और ये जानकारी अगर आपके लिए काम की हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिए और सब्सक्राइब करिएगा चैनल Danish Career Counseling। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much for watching today's video. Thank you.